Hello everyone, welcome to Objective Adda. Objective Adda के नए वीडियो में आपका स्वागत है। तो फाइनली airforce group c ने दो और Centre का Result जारी कर दिया गया है। तो दोनों ही Centre आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि दोनों ही Centre के Result का काफ़ी टाइम से स्टूडेंट वेट कर रहे थे और हमारे पास में ही बार बार ग्रुप में मैसेज आ रहा था कि सर Result कब आएगा, Result कब आएगा। तो फाइनली आप सभी का Result जारी कर दिया गया है। अब Result आपको कैसे देखना है, आप सभी को Result कहाँ पे मिलेगा और कैसे कैसे Result जारी किया गया, कौन कौन से Centre का Result जारी किया गया, इस टाइप के जितने भी आपके डाउट बनते हैं, जब तक वीडियो एंड होगा तब तक आपके सारे के सारे डाउट कंप्लीट हो जाएंगे। बस आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, क्योंकि पहले अपन जो डिस्कस करेंगे एक Centre का Result डिस्कस करेंगे, उसके बाद जो दूसरे Centre का Result आया है जिसका तो मोस्टली सभी स्टूडेंट का ही मैसेज आता है और काफ़ी टाइम से स्टूडेंट वेट कर रहे थे, उसी Centre का ही Result के बारे में आज डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि वहाँ का भी Result जारी कर दिया गया है। तो अब चलो देख लेते हैं आज जो पहले कौन से Centre का Result आया तो उसका देख लेते हैं। तो पहले जो Result आया है वो यहाँ पर आप देख, अब बात करें अगर Result की, तो Result आप देख सकते हो कौन से ट्रेड का Result जारी किया गया है, एलडीसी का Result जारी कर दिया गया है। एयरपोर्ट स्टेशन की बात करें तो बेंगलोर के एयरपोर्ट स्टेशन का Result जारी किया गया है। अगर आप पूरे Centre का Result एड्रेस देखना चाहते हो तो आप ये एड्रेस देख सकते हो, ये कंप्लीट Centre का एड्रेस है। उसके बाद है जो ये कैंडिडेट है, जैसे नंबर ऑफ 69 जो यहाँ पे कैंडिडेट लिखे हुए हैं, इनके अगर अपन बात करें डेट एंड टाइम, यानी कि जो आपका Skill Test रहने वाला है वो कब होगा, तो 24 नवंबर 2021 को होगा सुबह 7 बजे। ये आपको पता होना चाहिए क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट यहाँ पे तो अलग-अलग टाइम पे यहाँ पे होने वाला है। और यहाँ पे आपके क्या-क्या डिटेल दिए इन्होंने, चलो ये भी देख लेते हैं। अब अगर डिटेल की बात करें तो यहाँ पे सब सबसे पहले यहाँ पे आपके सीरियल नंबर मेंशन किए, उसके बाद यहाँ पे इंडेक्स नंबर मेंशन किए, फिर आपके जो भी रोल नंबर थे यहाँ पे रोल नंबर लिखे हुए, फिर जो भी कैंडिडेट का नाम है यहाँ पे कैंडिडेट का नाम लिखा हुआ है। तो आप यहाँ पे अपने रोल नंबर और नाम से मैच करके देख सकते हैं कि आपने यहाँ पे क्वालिफाई किया या नहीं किया है। अब चलो, जो अगर आप ये देखना चाहते हो खुद भी, यहाँ पे आपको पता होगा कि स्क्रीन में आप सभी को नहीं दिख रहा होगा क्योंकि काफ़ी छोटे-छोटे से नाम दिए हुए हैं, तो यहाँ सभी स्टूडेंट को देख पाना पॉसिबल नहीं है। तो सभी स्टूडेंट के लिए अगर आप खुद देखना चाहते हो कि ये जो Result है डाउनलोड करके देखना चाहते हो तो ये Result आपको कहाँ पे मिलेगा, तो हमने Objective Adda का आपके लिए एक तो टेलीग्राम पे, ये ज़रूर ध्यान रख लेना, टेलीग्राम की बात कर रहे हैं, हमने टेलीग्राम पे आपके लिए एक तो चैनल बना रखा है और इसी के साथ में ही हमने आपके लिए एक ग्रुप बना रखा है। आप दोनों को ही ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए क्योंकि आप airforce group c का हमने अलग से ग्रुप बना रखा है, उसमें ऑलरेडी 4500 के आसपास स्टूडेंट ज्वाइन है, तो आपकी कोई भी क्वेरी होती है तो वो यहाँ पे क्लियर हो जाती है। इसके अलावा जब आप ग्रुप को अलावा आप चैनल को जब ज्वाइन करते हो तो चैनल के अंदर क्या होता है कि कोई भी नई अपडेट आती है एयरफोर्स के अलावा भी, जैसे अभी एसएससी का भी कोई अपडेट हो या फिर बाकी सारे Result की भी, तो वो आपको यहाँ पे मिल जाती है। तो दोनों को ही आप जरूर ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको दोनों के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। इसके अलावा अगर आप हमसे कुछ भी पूछना चाहते हो तो भी आप हमें Instagram पे पूछ सकते हो, Instagram का लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब चलो बात कर लेते हैं आगे जो बाकी सारे Result है वो, तो ये एलडीसी का मैंने दिखा दिया था। ये अगर बात करें ये कौन सी पोस्ट का Result है, तो ये mts की पोस्ट का Result है। mts के भी और भी लिस्ट आने वाली है काफ़ी सारी, क्योंकि mts का आप सभी को ही पता होगा कि नंबर ऑफ स्टूडेंट बहुत ज़्यादा होते हैं। तो mts की जो पहली लिस्ट है वो यहाँ पे नंबर ऑफ कैंडिडेट कितने, 161 कैंडिडेट को यहाँ पे पास किया गया है।
डेट एंड टाइम क्या रहने वाला है आपके, तो 26 नवंबर 2021 को रहने वाला है, सुबह साढ़े छः बजे बुलाया गया है। और एयरपोर्ट स्टेशन का एड्रेस तो आपको पहले से ही पता होगा। यहाँ पे आप सभी अपने रोल नंबर देख सकते हो। एक बार आप ध्यान से देख लेना कि आपका नाम आ रहा है नहीं आ रहा। अगर आपके नाम और रोल नंबर मिल जाते हैं तो आप सभी को स्किल टेस्ट की तैयारी चालू कर देनी चाहिए। अब स्किल टेस्ट में क्या क्या करना है वो अपन वीडियो के लास्ट में एक बार और डिस्कस कर लेंगे। ये अगर बात करें तो ये कौन से सेंटर का सेंटर मतलब वही है पोस्ट, यहाँ कौन से ट्रेड का Result जारी किया गया है, तो ये मेस स्टाफ की पोस्ट। मोस्टली जितने भी ट्रेड के आपके एग्जाम होते हैं सभी के सभी ट्रेड के Result वहाँ पे जारी कर दिए गए हैं। डेट एंड टाइम क्या रहने वाला है, तेईस नवंबर 2021 को सुबह सात बजे। तो एक बार आप डेट को ज़रूर ध्यान रख लेना, क्योंकि डेट सभी की सेम नहीं है, डेट सभी की अलग अलग है। लेकिन मेस स्टाफ के अंदर आप यहाँ पे देख सकते हो सिर्फ छः कैंडिडेट को पास किया गया है, यहाँ पे सभी छः कैंडिडेट के नाम दिए हुए हैं। अब अगर बात करें अपन आगे के जो स्टूडेंट है या फिर जो अगली लिस्ट है, अगली लिस्ट के अंदर क्या क्या दिया गया है, तो ये जो लिस्ट है ये भी mts की लिस्ट है, लेकिन ई I T I वालों की लिस्ट है। ये पाँच जनों को पास किया गया है और यहाँ पे सभी के इंडेक्स नंबर और रोल नंबर और यहाँ पे नाम मेंशन किए हुए हैं। अब अगर बात करें और कौन से ट्रेड का है, तो ये जो है ये कारपेंटर के ट्रेड का है और कारपेंटर के अंदर भी ई टी आई वालों के यहाँ पे दिया हुआ है। तो यहाँ पे नंबर ऑफ कैंडिडेट कितने पास किए गए, दस कैंडिडेट पास किए गए। यहाँ पे वही रोल नंबर और नाम और सभी मेंशन किए हुए हैं, एक बार आप ज़रूर देख लेना। मैंने पहले ही बता दिया था, अगर आप खुद देखना चाहते हो तो ये आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, वहाँ से आप डाउनलोड करके भी देख सकते हो। अब अगर बात करें अगली लिस्ट की, तो अगली लिस्ट भी आप यहाँ पे देख सकते हो। अगली लिस्ट कौन सी है, तो ये जो लिस्ट है ये सी एम टी डी वालों के लिए लिस्ट है, ये भी एयरफोर्स के बेंगलोर वाले सेंटर की ही लिस्ट है। तो यहाँ पे भी जो नंबर ऑफ कैंडिडेट पास किए गए, दस कैंडिडेट को पास किए गए, यहाँ पे सभी के ही नाम लिखे हुए हैं, तो आप इनको भी एक बार ज़रूर देख लेना। ऐसे ही काफ़ी सारे स्टूडेंट है और बहुत सारी लिस्ट आई हुई है, देखो अलग अलग है। ये एल डी सी की मैंने पहले ही बताया था आपको, जैसे ये पेंटर की हो गई, उसके बाद ये एल डी सी हो गई, ये mts की हो गई, तो यहाँ पे और उसके बाद ये mts की है और भी, क्योंकि mts के अंदर वैसे ही नंबर ऑफ स्टूडेंट ज़्यादा होता है, तो इसलिए आपके यहाँ पे अलग अलग लिस्ट आई हुई है काफ़ी सारी। ये hks वालों की लिस्ट है, तो hks वाले भी अगर किसी ने एग्जाम दिया है तो आप भी ज़रूर देख लेना। तो अब अगर ये देखो, ये भी hks की ही लिस्ट है, और ये भी अगर बात करें तो यहाँ पे ऊपर देखो, ऊपर नाम मेंशन किया हुआ है mts की, तो आपको सभी को भी ढूंढने में दिक्कत नहीं आने वाली है। ये भी mts की। अब अगर देखो किसी भी स्टूडेंट का अगर इनमें से नाम आता है तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में मेंशन करना कि सर मेरा इसके अंदर नाम है और मेरा सिलेक्शन हुआ है, ताकि बाकी सारे स्टूडेंट को भी पता चल जाएगी किसी किसी का सिलेक्शन हुआ है या नहीं हुआ उनके साथ में। क्योंकि ज़्यादातर स्टूडेंट को तो यही डाउट रहता है कि जैसे ग्रुप के अंदर भी बार बार मैसेज आता है कि इस ग्रुप में से किसी का हुआ है नहीं हुआ, क्योंकि ज़्यादातर स्टूडेंट का नंबर आता है, ऐसा नहीं है कि नंबर नहीं आता है, लेकिन उसमें क्या होता है कि मेरिट थोड़ी सी ज़्यादा जाती है, इस वजह से बहुत कम स्टूडेंट का, क्योंकि सभी सेंटर पर आपने देखा होगा एक या दो पोस्ट, इससे ज़्यादा पोस्ट ही नहीं होती है।
तो इस वजह से मेरिट बहुत हाई रहती है, फिर कम स्टूडेंट का। जैसे अगर अपन बात करें हमारे वाले ग्रुप में सिर्फ एक ही ग्रुप के अंदर अगर बात करें तो पैंतालीस सौ स्टूडेंट ऑलरेडी ज्वाइन है। तो इसके हिसाब से आप देख लो कि पोस्ट कितनी आती है। पोस्ट तो कभी कभी आती है अस्सी, अभी जो वैकेंसी चल रही है उसके अंदर एट्टी थ्री पोस्ट है। तो अगर इनमें से भी देखें तो कितने परसेंटेज स्टूडेंट को सिर्फ वहाँ पर नंबर मिलेगा, इसलिए ज़्यादातर को लगता है कि वहाँ पर सही सिलेक्शन नहीं होता है। अब अगर बात करें अपन दूसरा जो Result, चलो बात कर लेते हैं अगले स्टेशन की। तो इस स्टेशन के Result को लेकर काफ़ी सारे स्टूडेंट परेशान हो रहे थे कि सर हमारा Result आएगा या नहीं आएगा, क्योंकि ज़्यादातर को ये लग रहा था कि फाइनली इसका Result आएगा ही नहीं। लेकिन आप सभी का Result जारी कर दिया गया है। लेकिन Result के अंदर भी फाइनली मैं देखो एक बार और बता देता हूँ, ज्ञान से सभी सुन लेना कि इस Centre की लिस्ट है वो जारी नहीं की गई है। तो आप सभी को ध्यान रखना है कि लिस्ट जारी नहीं की गई है। जो भी स्टूडेंट सेलेक्ट होंगे उन सभी स्टूडेंट के घर पे आपको जो स्किल टेस्ट के जो लेटर होंगे वो लेटर मिल जाएंगे। तो आप सभी को ध्यान रखना है कि जो भी सिलेक्ट होंगे उनके घर पे स्किल टेस्ट के लेटर आ जाएंगे। किससे आएंगे? बाई पोस्ट लेटर द्वारा भेज दिए जाएंगे। तो जो भी सिलेक्ट होंगे सिर्फ उन्हीं को पता चलेगा कि वो सिलेक्ट हुए नहीं हुए, बाकी किसी को ही नहीं पता चल रहा कि उनका Result का क्या हुआ। तो ये ज़रूर ध्यान रख लेना। अब ये कब जारी किया गया था? तो बारह नवंबर को ये जारी किया गया था। इसका मतलब अभी जारी किए गए और आपके जल्दी जिन जिन के पास में नहीं पहुंचे उन सभी के पास में भी पहुंच जाएंगे। अभी कौन सी पोस्ट का स्किल टेस्ट का लेटर है, तो ये जो आप देख सकते हो कौन सी पोस्ट का है, कुक का भी है। और बाकी एक स्टूडेंट ने अभी भेजा था उसका mts का भी आ गया है। तो आप ये भी मत कहना कि mts वालों का नहीं आया, mts वालों के भी स्किल टेस्ट के लेटर आना शुरू हो गए। अब अगर बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो क्या क्या लिखा हुआ है। इन्होंने ऊपर तो लिख दिया कि आपके एप्लीकेशन पोस्ट। अब इनका जो स्किल टेस्ट होने वाला है वो कब होगा, तो दस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को, यानी कि अभी आपके पास में काफ़ी टाइम पड़ा है। जिस भी स्टूडेंट के पास में अगर उसने वहाँ पे क्लियर किया है, एग्जाम क्लियर किया है, तो उनके पास में हंड्रेड परसेंट ही लेटर पहुँच जाएगा, क्योंकि अभी आपके पास में दस दिसंबर तक का टाइम पड़ा है, तो आराम से पहुँच जाएगा, किसी को भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं होती है। अब अगर बात करें तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे तो ये सारी की सारी चीज़ें बताई हुई है कि आप वहाँ पे Centre पे कैसे पहुँच सकते हो, और यहाँ पे आपके Centre का कंप्लीट एड्रेस दिया हुआ है कि आपको Centre का, वैसे आपको पता ही होगा, आपने पहले एग्जाम दिया था तो आपको वैसे ही पता चल जाएगा कि आपको कहाँ जाना है। अब डॉक्यूमेंट अगर क्या क्या लेके जाने हैं तो ये ज़रूर ध्यान रख लेना कि आपको जो डॉक्यूमेंट वो सारे के सारे आप डॉक्यूमेंट ले जाना। जब आपने फॉर्म अप्लाई करते टाइम जो जो डॉक्यूमेंट भेजे थे वही डॉक्यूमेंट वापस ले जाना, ताकि आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं पड़े। अब अगर बात करें कि आपके स्किल टेस्ट के अंदर क्या करवाया जाएगा, जैसे हमने दोनों ही Result तो बता दिए थे, तो अब स्किल टेस्ट की बात करें तो स्किल टेस्ट के लिए आप सभी को ही परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जहाँ पे आप ये वीडियो देख रहे हो, यानी जब आप Objective Adda पे जो ये वीडियो देख रहे हो उसी के ही जब आप प्लेलिस्ट में जाते हो तो प्लेलिस्ट के अंदर आपको एक स्किल टेस्ट के नाम से अलग से प्लेलिस्ट मिल जाएगी। तो जितने भी स्किल टेस्ट एयरफोर्स के जितने भी ट्रेड है, मोस्टली हमने सभी ट्रेड के स्किल टेस्ट के वीडियो अपलोड कर रखे हैं। तो यहाँ पे आप जाके और देख सकते हो कि आपसे स्किल टेस्ट के अंदर क्या करवाया जाएगा। तो आप सभी को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। स्किल टेस्ट का एक बार आप ज़रूर देख के चले जाना, ताकि आपको थोड़ा सा पहले से आइडिया रह जाता है कि आपको क्या करना है। जैसे mts के अंदर तो मोस्टली सभी को ही पता होगा ग्रास कटिंग वगैरह करवाई जाती है, HKS के अंदर साफ सफाई करवा दी। जैसे कुक और जो जितने भी आपके ट्रेड से रिलेटेड, जैसे आपके एक्सपीरियंस वाली पोस्ट है, उन सभी में तो जो जिसका आपको एक्सपीरियंस मांगा गया उसी से रिलेटेड आपसे काम करवाया जाएगा। बाकी अब और भी अगर आपका कोई डाउट होता है तो मैंने पहले ही आपको बताया था, आप हमें इंस्टाग्राम पे मैसेज कर लेना, इंस्टाग्राम पे आपके जो भी क्वेरी होगी वहाँ पे आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो अब दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ में।